इस दीपक के जलने से घर में हवन की खुशबू महकेगी। जी हाँ, शास्त्रों के मुताबिक गौमाता के गोबर में लक्ष्मी का वास होता है। शहर की महिलाओं द्वारा दीपावली के लिए गाय के गोबर से तैयार किए जा रहे ये दिए न सिर्फ घर आंगन को रोशन करेंगे, बल्कि गोबर से तैयार होने के बावजूद ye deepak aag naहीपकड़ेंगे। रंग बिरंगे गोबर के ये दिए पहली बार बाजार में आ भी गए हैं। शहर की vichar sanstha ने पर्यावरण संरक्षण के साथ साथ महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए गाय के गोबर से दिए बनाने की अवधारणा को साकार रूप दिया है और इस काम में संलग्न ये महिलाएं भी धीरे धीरे आत्मनिर्भर बनती जा रही हैं। विचार समिति के संस्थापक अध्यक्ष kapil malaiya बताते हैं कि समिति दो वर्षों से गौमय उत्पाद पर कार्य कर रही है। करीब साढ़े सात सौ महिलाएं साढ़े छह लाख से अधिक गोबर के दियों का निर्माण कर चुकी हैं। इस वर्ष के दियों की खासियत यह है कि यह दिया गोबर से बने होने के बावजूद आग नहीं पकड़ते हैं, इसलिए ये पूर्णतः सुरक्षित हैं, यानी पानी में तैर सकते हैं और औसतन 45 मिनट से सवा घंटे तक जलते भी हैं। महिलाओं ने अब पूरी तरह से दियों के निर्माण में कुशलता हासिल कर ली है। महिलाओं को घर बैठकर गोबर से विभिन्न उत्पाद बनाने का प्रशिक्षण विचार समिति द्वारा दिया गया। महिलाओं ने बड़े ही रुचि के साथ इस कार्य को सीखा है। इन उत्पादों के माध्यम से महिलाएं आर्थिक स्वावलंबन की ओर आगे बढ़ रही हैं, जिससे इनकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। फिलहाल गाय के गोबर से तैयार होने वाले दियों की बाजार में बहुत मांग बढ़ रही है। इसका मुख्य कारण है कि यह दिए प्राकृतिक होने के साथ साथ बाद में इनका अवशिष्ट नहीं बचता, बल्कि गमलों में यह खाद के रूप में उपयोग किया जा सकता है। तो फिर दीपावली त्योहार को खुशियों के साथ बनाइए इको फ्रेंडली और गाय के गोबर से तैयार इन रंग बिरंगे दियों को ले आइए अपने घर वैदिक और मनमोहक रोशनी करने के लिए।